तो अराउंड 1960s दो काफ़ी बड़ी counter culture novels The Stranger in a Strange Land by Robert Heinlein and Frank Herbert की ड्यून हुआ करती थी, जहाँ पर Stranger in a Strange Land बात करती है एक इंसान की कहानी को फॉलो करती है, जो मार्स में बड़ा होने के बाद अर्थ में आता है एंड वहाँ की चीज़ों को समझने की कोशिश करता है, जैसे कि sex money fame religion death power etcetera और वहीं दूसरी तरफ़ हमारी dune movie हम लोगों को बताती है फ्यूडल इंटरस्टेलर सोसाइटी के बारे में, जहाँ नोबल हाउसेस प्लेनेटरी फीफ को कंट्रोल करते हैं। एंड मेनली ये कहानी फॉलो करती है पॉल आर्ट्रिडीज जो कि एक ऐसे ही noble house house of Atreides का मेंबर है उसके बारे में। मतलब वो उस फैमिली का हेयर है और आने वाले वक्त में वही उस फैमिली का लीडर वो बनेगा। एंड इस हाउस ने प्लेनेट एराकिस की स्टीवर्डशिप एक्सेप्ट कर ली है। ये नॉवल फ्यूचरिस्टिक जियो पॉलिटिकल एलिगोरी पर फोकस करती है एंड इसमें हम लोगों को एंटी कॉर्पोरेट तो इको रेडिकलिज्म एंड इस्लामोफिलिक का भी एसेंस देखने को मिलता है। एंड इसी नॉवल पर बेस्ड है ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर 2021 में रिलीज़ होने वाली मूवी जिसका नाम है ड्यून जिसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। एंड 1984 में इससे पहले भी ड्यून के ऊपर एक मूवी बन चुकी है, उसकी एक एडेप्टेशन बन चुकी है, जिसको डायरेक्टर डेविड लिंच ने बनाई थी बट मैं आपको वो मूवी रिकमेंड नहीं करूँगा।
What's wrong with Gurney?
सो dune इस मूवी को डेनिस विलेन्यूव ने लिखा था with Eric Roth and Jon Spaihts मतलब इसकी स्क्रिप्ट लिखी थी इन दोनों के साथ। एंड इस मूवी को इन तीनों ने काफ़ी अच्छी तरीके से विजुअलाइज भी किया था। इस मूवी का अधिकतर हर एक शॉट हर एक सीन काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। इसकी कलर ग्रेडिंग एंड सिनेमेटोग्राफी बेहद अच्छी तरीके से की गई है। एंड हाँ अक्सर लोग एडिटिंग की बात नहीं करते हैं जब वो लोग मूवी की एनालिसिस करते हैं या रिव्यू करते हैं बट इस मूवी की एडिटिंग भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से की गई है। I mean look at this scene and tell how it would have looked अगर इसमें ऐसी एडिटिंग ना होती तो।
Come here. Kneel.
And केवल यही सीन नहीं, इस मूवी के कट्स भी काफ़ी बढ़िया तरीके से लिए गए हैं। एंड ऑफकोर्स इस मूवी के VFX and SFX भी काफ़ी ज़्यादा ही बढ़िया है। आई I mean mean, इसको सुनो यार। एंड मैं एक और बात कहना चाहता हूँ कि इस मूवी में वीएफएक्स नेसेसिटी के हिसाब से यूज़ किए गए हैं which is good I think because ये मूवी साईफाई तो है बट उसी के साथ ये मूवी ट्रेडिशनल मेडिवल वाली वाइब भी देती है। जैसे कि ये कुछ सीन काफ़ी बढ़िया एग्जाम्पल है उस उस चीज़ का। एंड याद रखना कि ये मूवी पार्ट वन है तो मेरे ख्याल से इस मूवी ने सेटअप किया है केवल पार्ट टू के लिए और आने वाली जो भी इसकी जितनी भी मूवीज़ आएगी उसके लिए।
तो आप लोग इससे बिल्कुल मतलब कोई फाइनल वाला उम्मीद ना रखिएगा कि आप लोगों को बिल्कुल एंड देखने को मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला आप लोगों को। तो अगर आप लोग ये सोच के जाएँगे तो आप लोगों को डिसअपॉइंटमेंट ही मिलेगी, ज़्यादा कुछ नहीं। इस मूवी की स्टोरी टेलिंग भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी थी। ये मूवी पॉल और जेसिका जो कि उसकी माँ है, उस, उनके रिलेशन पे ज़्यादा फोकस करती है। एंड I think इसके बारे में हम लोगों को और भी दिखाया जाएगा। अगले पार्ट में मूवी ने कैरेक्टर्स पर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है जितना उनको देना चाहिए था कुछ कैरेक्टर को छोड़कर। एंड I believe उन्होंने डंकन के कैरेक्टर के साथ काफ़ी ज़्यादा गलत किया है। I don't know why maybe because मुझे Jason Momoa as an actor काफ़ी ज़्यादा पसंद है। बट हाँ ये मूवी ऐसा ही फील दिलाती है कि इस कैरेक्टर के साथ अच्छा किया जा सकता था। पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि इस कैरेक्टर के साथ कुछ ज़्यादा अच्छा किया जा सकता था, बट ऐसा हुआ नहीं है अनफॉर्चुनेटली। एंड उसका कैरेक्टर <clears throat> कुछ नहीं, मैं स्पॉइलर नहीं दे रहा हूँ। एंड पर्सनली मुझे बेनी जेसरेट का भी कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। ये कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस वाली वाइब देती है। एंड I love कि इस मूवी में पॉल्स के ड्रीम पर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाता है। मूवी के स्टार्टिंग में कोट भी आता है ड्रीम से रिलेटेड, जो कि बताता है कि पॉल के सपने काफ़ी बड़े रोल निभाने वाले हैं इस मूवी में। एंड इस मूवी में फरमन के बारे में भी उतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता है जितना उन लोगों ने दिखाया था कि वो लोग करेंगे। एंड I am sure उसके पीछे का रीज़न यही था कि पार्ट टू में वो लोग उसी के ऊपर फोकस करने वाले हैं। तो पार्ट वन में उन लोगों ने ज़ाहिर सी बात है नहीं उतना फोकस किया क्योंकि बजट भी उन लोगों को देख के चलना ही था। एंड I am sure कि पार्ट टू में वो लोग फरमन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा फोकस करेंगे। मुझे नहीं लगता कि तुम लोगों को किसी भी एक्टर या किसी भी कैरेक्टर की एक्टिंग से कोई भी तकलीफ होगी। मुझे लगता है सभी एक्टर ने अपना काम काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से किया और करेंगे भी, क्यों नहीं, वो सारे एक्टर बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी कास्ट थी इस मूवी की, काफ़ी ज़्यादा हाई बजट वाली कास्ट थी इस मूवी की। एंड मुझे पर्सनली सैंड वॉर्म वाला जो पूरा कॉन्सेप्ट था वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। एंड इस सीन को देख के मैं ये बता सकता हूँ कि पार्ट टू में फरमैन एंड पॉल मिलके सैंड वॉर्म का इस्तेमाल करेंगे ताकि वो लोग हाउस ऑफ हार्कनन जो कि मेन एंटेगनिस्ट है इस मूवी का उसके अगेंस्ट फाइट कर सके। और मैंने कोशिश की है कि मैं इस वाली वीडियो में कम से कम स्पॉइलर दूं, इसीलिए मैंने आप लोगों को कुछ भी मेन स्पॉइल नहीं किया है। तो बस आज के लिए इतना ही। ये केवल एक एनालिसिस वीडियो थी, तो अगर आप लोगों ने अभी भी इस मूवी को नहीं देखा है तो जाके देख लो यार, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मूवी है। एंड मैंने इसको अपनी टॉप फाइव की लिस्ट पे भी इंक्लूड किया था, इसी वजह से मैं इस मूवी को बना रहा हूँ। एंड मुझे लगता है कि ये मूवी ये डिजर्व भी करती है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगर ना पसंद आई हो तो डिसलाइक करके बताइए कि आप लोगों को क्या नहीं पसंद आया। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.